हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRCTC के बारे में। बहुत सारी अपडेट्स निकल के आ रही हैं और अगर आप देखोगे तो मार्केट में एक अफवाह फैलाई जा रही है कि जो IRCTC है बहुत जल्दी क्रैश होने वाला है, यानी कि आपको IRCTC में एक भयंकर गिरावट देखने को मिलने वाली है। इसके पीछे का रीज़न हम जानने वाले हैं, क्या सच में ऐसा कुछ होने वाला है या फिर आपके पास ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसमें आप IRCTC जैसा शेयर अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर सकते हो। कुछ खबर निकल के आ रही है, म्यूचुअल फंड का डेटा मैं आपको दिखाने वाला हूँ, सारी स्ट्रेटेजी डिस्कस करने वाले हैं कि आपको इस भयंकर गिरावट में क्या करना चाहिए। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें ओवरऑल मार्केट सिनेरियो के बारे में, तो आज मार्केट में भयंकर गिरावट देखने को मिली। करीबन साढ़े नौ सौ पॉइंट्स के साथ सेंसेक्स में गिरावट थी और दो सौ चौरासी पॉइंट यानी कि 284 पॉइंट्स के साथ निफ्टी 50 आज डाउनवर्ड ट्रेंड में जाते हुए नजर आया। डेढ़ परसेंट से भी ज़्यादा इन दोनों इंडाइसिस में आप एक दिन के अंदर अंदर गिरावट देखने को मिली। रीज़न आपको पता ही है, तो न्यू वेरिएंट आया है कोविड का, उसकी वजह से अगर आप देखोगे जो केसेस हैं वो इंक्रीज हो रहे हैं और मार्केट में जो सेंटिमेंट्स हैं वो आपको नेगेटिव बनते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके पीछे का अभी पूरा सिनेरियो क्या चल रहा है, कितना इंपैक्टफुल होने वाला है, क्या इसकी डेथ रेट है, ये मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताने वाला हूँ और मार्केट पे इसका इंपैक्ट क्या पड़ने वाला है ये भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें IRCTC के बारे में, तो IRCTC में भी आज आपको भयंकर गिरावट देखने को मिली। मार्केट क्लोज होते होते अगर आप देखोगे करीबन बीस रुपए की गिरावट आपको देखने को मिल गई एक दिन के अंदर अंदर, यानी कि 2.43% आज ये शेयर आपको नीचे जाते हुए नजर आया। ओवरऑल जब मार्केट में ही गिरावट थी तो इस पर्टिकुलर स्टॉक में ही गिरावट थी, तो इस वजह से इसके पीछे की कोई नेगेटिव न्यूज़ तो निकल के नहीं आई है। मैं एक एक करके जो अपडेट्स हैं वो आपको बताते हुए चल रहा हूँ। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि IRCTC में अब अगर आप देखो अगले सप्ताह से बहुत बड़ी तेज़ी आ सकती है। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे सरकार के इस फैसले से कंपनी को एक बड़ी करोड़ों की आमदनी होते हुए नज़र आ सकती है। अब ये जो आपका सिनेरियो निकल के आ रहा है उसमें आप देखो इंडियन रेलवेज़ के एक आदेश से Indian railway catering and tourism corporation यानी कि IRCTC की आमदनी तेज़ी से बढ़ेगी। ऐसा इसलिए क्योंकि ट्रेन से ही नहीं रेलवे प्रेमिसेस में खान पान उपलब्ध कराने वाली यह अकेली कंपनी बनने वाली है। यानी कि अब अगर आप देखोगे जो इनका मेन बिजनेस है कैटरिंग का, वो अगर आप देखो तो यहाँ से केवल ट्रेन्स में ही नहीं बल्कि जो ट्रेन्स के यानी कि रेलवेज़ के प्रेमाइसिस हैं वहाँ भी आपको ये जो आप फूड्स है वो प्रोवाइड कराते हुए नज़र आने वाली है, जिससे इनका जो कैटरिंग का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू है वो इंक्रीज़ होने वाला है और डेफिनेटली इसका जो इम्पैक्ट है वो इसके फाइनेंशियल्स पे काफ़ी हद तक पॉजिटिव पड़ते हुए नज़र आ सकता है। दूसरी अपडेट्स पे जाने से पहले अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊँ तो इसके कुछ टारगेट्स वगैरह निकल के आ रहे हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे मार्केट एक्सपर्ट्स के बारे में जानें, उनकी राय में ये जो लेवल है आठ सौ रुपये के आसपास का, वो बहुत अच्छा लेवल नज़र आता है IRCTC में बाइंग करने के लिए। और अगर ये शेयर इससे भी कम जाता है तो एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो जाती है उन लोगों के लिए जिनको IRCTC में इन्वेस्टमेंट तो करना था लेकिन वो एक सही पॉइंट का यहाँ पे इंतज़ार कर रहे थे, और इससे सही पॉइंट शायद ही आपको कभी देखने को मिले। अभी तो जो ये जो गिरावट आ रही है वो पर्टिकुलरली कोविड की वजह से आ रही है, ऐसी कुछ भी नेगेटिव न्यूज़ नहीं आई है जो कि केवल IRCTC से रिलेटेड हो। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से तो आपको जितनी गिरावट आए हर एक गिरावट में कुछ ना कुछ बाइंग जरूर करनी चाहिए इस प्रॉपर स्टॉक में। और ये जो अफवाह फैलाई जा रही है कि कल मार्केट में IRCTC आपको क्रैश होते हुए नजर आने वाला है, इसके पीछे कोई भी वैलिड रीज़न नहीं है। जो भी आपको ये बता रहा है बिल्कुल बेसलेस बात निकल के आ रही है। ना ही सरकार का ऐसा कोई फैसला निकल के आया है, ना ही IRCTC में कोई ऐसी नेगेटिव न्यूज़ निकल के आई है। बस अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो कोविड का न्यू वेरिएंट है वो पूरे मार्केट में ही गिरावट मचा रहा है, ना कि किसी पर्टिकुलर स्टॉक में। तो मैं तो आपको यही ओपिनियन दे सकता हूँ कि IRCTC एक ऐसा स्टॉक है जो कि बहुत ज़्यादा बेहतरीन है और हर एक डिप में आप थोड़ा बहुत एलोकेशन इसका करके चल सकते हैं। इसका जो शॉर्ट टर्म का टारगेट निकल के आ रहा है 930 से 950 रुपये का, एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग ये टारगेट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं जो नवंबर, अर्ली नवंबर का अगर मैं डेटा आपको दिखाऊं तो जो भी लोग आपको यहाँ पे बोल रहे थे कि गिरावट आपको देखने को मिल रही है म्यूचुअल फंड्स की तरफ से भी, यानी कि उन्होंने यहाँ पे बिकवाली करी हुई है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे नवंबर का डेटा तो आपको यहाँ पे सीधा सीधा दिख रहा है Sundaram mid cap, Axis special situation fund, ICICI Prudential equity arbitrage fund, Edelweiss arbitrage fund, ये कुछ AMCs हैं जिन्होंने अच्छी खासी खरीदारी, यानी कि आप देख पा रहे हो किसी ने 61%, किसी ने 126%, किसी ने 387% तो किसी ने 109% का चेंज पॉजिटिव डायरेक्शन में आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो म्यूचुअल फंड्स भी अपनी खरीदारी धीरे धीरे करके इस पर्टिकुलर लेवल पे नज़र आ रहे हैं। अब यहाँ पे आपको ये न्यूज़ तो ऑलरेडी पता ही थी कि रेड बस और IRCTC ने यहाँ पे टाई अप किया है, रेड रेल करके इनका नया पोर्टल आने वाला है जिसके थ्रू आप रेड बस की साइट से ही ईजिली ट्रेन्स की टिकट की बुकिंग कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है उन लोगों के लिए जिनको IRCTC में टिकट करने से थोड़ी सी दिक्कत होती थी या फिर कुछ ट्रैफिक वगैरह का जो इशू था जो साइट पर आपको देखने को मिलता था उसमें आपको नज़र आता था। पर्टिकुलर इनिशिएटिव से काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है और जो कंपनी का रेवेन्यू है वो बहुत हद तक इंक्रीज होने वाला है इस पर्टिकुलर न्यूज़ की वजह से। एक और न्यूज़ मैं आपको बता देता हूँ, new special trains by IRCTC in the collaboration with the central railway, यानी कि आपको बहुत सारी नई ट्रेन्स आने वाले टाइम में चलने को देखने को मिल सकती हैं, जो कि IRCTC की तरफ से इनिशिएटिव लिया गया है। और एक और न्यूज़ मैं आपको बता देता हूँ, IRCTC announces number of special trains to clear the extra rush during the Christmas और न्यू ईयर, यानी कि IRCTC यहाँ पे कुछ एडिशनल स्पेशल ट्रेन्स चलाने वाला है, जो कि आपको क्रिसमस और न्यू ईयर पर जो भीड़ ज़्यादा आपको देखने को मिलती है, लोग बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, तो उस रश को कम करने के लिए, उस भीड़ भाड़ को कम करने के लिए यहाँ पे IRCTC आपको कुछ और नंबर ऑफ स्पेशल ट्रेन चलाते हुए नजर आ सकता है। तो ये तो कुछ काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ों का सिलसिला जो बन रहा था यहाँ पे, जो मैंने आपको बता दिया है। अब ओवरऑल मैं आपको एक रिपोर्ट बता देता हूँ जो कि इसके जो कोविड का सिनेरियो उससे रिलेटेड निकल के आ रही है। अभी हाल फिलहाल में WHO की तरफ से जो न्यू वेरिएंट है उसकी टेस्टिंग के लिए यहाँ पे डेटा गया हुआ है। टेन टू फिफ्टीन डेज में आपको यहाँ पे इसकी रिपोर्ट देखने को मिलने वाली है कि कितना ज़्यादा सीवियर है, इसके क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं, पहले के कोविड के वेरिएंट्स के कंपैरिजन में स्ट्रॉन्ग है या वीक है, डेथ रेट कितनी है, और यहाँ से जो वैक्सीन क्रिएट करी गई थी, जो हम लोगों ने वैक्सीन लगवाई थी, क्या वो हेल्प करने वाली है या फिर हमें फर्दर एडिशनल डोज की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो ये टेन टू फिफ्टीन डेज में रिपोर्ट आने वाली है। अगर कॉन्सिक्वेंसेस ज़्यादा सीवियर होते हैं तो मार्केट में आपको एक बड़ा क्रैश देखने को मिलेगा, वहाँ पे आप अच्छी खासी बाइंग कर सकते हो। और अगर सारा सिनेरियो नॉर्मल निकल के आता है, कुछ नॉर्मल आपको सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, तो सीधे सीधे आपको मार्केट रिकवर करते हुए नजर आने वाला है। तो दोनों तरफ से आपको यहाँ पे बेनिफिट है। अगर बहुत ज़्यादा क्रैश होता है तो आप वहाँ पे ईजिली अच्छे स्टॉक्स में बाइंग कर सकते हो, अदरवाइज रिकवरी मोड यहाँ से बहुत जल्दी स्टार्ट हो सकता है। तो पैनिक वाली सिचुएशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है, आपको अच्छे से अपनी स्ट्रेटेजी बना के शेयर मार्केट से पैसा कमाना है। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। I hope आपको वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।